प्रश्णी आंख में चलो उटो फ्रेश हो जाओ सबसे पहले नहालो नाच्टा करोगे आच यह नहीं आप नाच्टा नाच्टा क्यों करते नहीं जाते ऐसे तक हम लोग पॉने साथ वजए स्टार्ट करें है न सरे लाम करो आपका यूनिफॉर्म यहां रेड़ी है चलो वाश्रूम जो मैं आ रही हूं आपके पीछे जो मैं आ रही हूं शाबाज क्या कर रहे हो इदे के शरेम माशाला रेड़ी भी हो गया नहां दो के फ्रेश हो के अच्छा अच्छा विपन वहां तलवार तो नहीं है चलो माशाला माशाला रेड़ी भी हो गया चलो मैं आपके शूज लेकर आती फिर निकलते हैं ठीक है ठीक है यह कैसे बोल रहे हो आज मैं तो भी बोड़का ही ने पेना मैं भी पेनूंगी न हुर्खा अच्छा आज में क्या बनाओ आपके लिए खाने में मेरे लिए आप खाते तो नहीं हो गर का मैं बोलो बाहर से एक पराटा क्रीम नहीं आई यानि गर का खाना ही नहीं है कुछ भी हो नहीं जो भी खाना है बाइड से गर का कुछ भी नहीं खाना हाँ जल्दी जल्दी पहनो शूज नहीं हो रहा है हो गए जलो बैक पहनो जल्दी एक सेकेंट क्या कर रहे हो रेडी हो गए जेट खोलो मैं पानी की बोतर लेके आ रही हूं चड़ो आज सलम्म वालेकूम आई यूटियो फैमिली तो कैसे आप लोग सब उमीड करती हूं सब चीख होंगे वेलकम बेक तो मैं चैनल आज एक व्लॉग के साथ यूटियो को लाइक शेयर करना ना भूलें शुरेम को इसकूल छोड़ने के बाद मैं आके पूरी किचन के साफसफाई की पूरी गर्ती की उसके बाद मैंने फ्रिज से गोश निकाला और मटर जो मैंने फ्रोजन जो संबाल के रखा था तक्रीब मैं दो तीन महीने से मैं चला रही हूं तो वो मैंने निकाला रेडी किया उसका क्लिप लेना में बूल गई और बस यहां में बना रहीं कुछ रोटियां फिर शुरेम के पापा आएंगे फिर दुपैर का खाना में लगाऊंगे उसके बाद शुरेम को कुछ देर के लिए म पिर मैं आप लोगों से मिलूँगी अगर आज की वीडियो भी आप लोगों को पसंद आया तो लाइक शेयर कॉमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और यहाँ जो हैना मैंने रोटियां बना ली है और सालन भी रीडिय है लेकिन उसके बाद मैंने देखा मेरे आजबन डायते तो बच्चों के लिए चावल लेके आयते और अपने लिए और मेरे लिए बाहर से जो कबाब होते हैं बर्गर वाले वो लेके आये थे तो सालन जो हैना में कल जो हैना दुबारा गरम करके निकालूगी तो आज बस ही कबाब और बिर्यानी के साथ जो हैना खाना खाते हैं बच्चे मेरे माशाला सो रहें दोनों तो उमीद करूंगी आज का व्लॉग भी आप लोंको पसंद आया होगा तो वन सगें अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर और कॉमेट करना मद भूलेगा मुझे ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें अपने अपने बच्चों का ख्याल रखें तुआ हमियाद रखें आफेज थैंक यू फॉर वाचिंग अपने बच्चों मेट करें